हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल genius himansh में। आज हम इतिहास के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर आए हैं जो आपके सभी एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो देखिए, इसका फर्स्ट क्वेश्चन है, माउंट आबू में कौन सा मंदिर जैन धर्म का प्रसिद्ध धार्मिक स्थल है? तो कौन सा है? दिलवाड़ा का मंदिर। नेक्स्ट है, बिंबिसार और अजातशत्रु किस वंश के हैं? तो ये है हर्यक वंश के। किस वंश के हैं बिंबिसार और अजातशत्रु? हर्यक वंश के हैं। नेक्स्ट है, नंद वंश की स्थापना किसने की थी? तो तीन सौ बयासी ईसा पूर्व में महापद्म नंदा ने नंद वंश की स्थापना की थी। सिकंदर ने 326 ईसा पूर्व में पोरस को किस युद्ध में हराया था? तो वो था हाइडेस्पॉस। कौन सा था? हाइडेस्पॉस था। किसने हराया था? सिकंदर ने 326 ईसा पूर्व में पोरस को युद्ध में हराया था। मौर्य साम्राज्य के संस्थापक कौन थे? तो मौर्य साम्राज्य के संस्थापक हैं चंद्रगुप्त मौर्य। अर्थशास्त्र पुस्तक किसने लिखी है? तो अर्थशास्त्र की पुस्तक लिखी है कौटिल्य ने। चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में कौन सा यूनानी यात्री आया और उसने इंडिका पुस्तक लिखी थी? तो वो था मैगस्थनीज। अशोक ने कलिंग युद्ध किस वर्ष लड़ा था? तो दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में लड़ा था। मौर्य साम्राज्य का अंतिम राजा कौन था? तो वो था ब्रह्मदत्त। अठहत्तर ईस्वी में शक युग की स्थापना किसने की थी? तो वो की थी कुषाण राजा कनिष्क ने। चौथा बौद्ध परिषद किस स्थान पे आयोजित किया गया था? तो ये किया गया था कश्मीर में। नेक्स्ट, गुप्त साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? तो वो की थी चंद्रगुप्त प्रथम ने 320 ईसा पूर्व ईसा में। किसे भारत का नेपोलियन कहा जाता था? तो वो कहा जाता था समुद्रगुप्त को। चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल के दौरान कौन सा चीनी यात्री, चीनी तीर्थ यात्री आया था? तो वो था फाह्यान। आर्यभट्ट और कालिदास किसके दरबार में प्रतिष्ठित व्यक्ति थे? तो वो थे चंद्रगुप्त द्वितीय के। नेक्स्ट है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रमुख अधिवेशन, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके सारे अधिवेशन बहुत ही ज़रूरी है, आपको ध्यान रखने हैं। देखिए, इसका फर्स्ट हुआ था अठारह सौ पिचासी का कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन था। इसका स्थान कहाँ था? बम्बई में था। अध्यक्ष थे व्योमेश चंद्र बनर्जी और दो बार अध्यक्ष रहे। कब कब रहे थे? अठारह सौ पिचासी में और अठारह सौ बानवे में। बहत्तर प्रतिनिधियों ने भाग लिया था।
और दादा भाई नौरोजी के सुझाव पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का नाम रखा गया था। नेक्स्ट है आपका अठारह सौ छियासी कांग्रेस का अधिवेशन, स्थान था कलकत्ता में। अध्यक्ष थे इसके दादा भाई नौरोजी और कितने बार, तीन बार कांग्रेस के अध्यक्ष बने ये, 1886 में, 1893 में और 1906 में। नेक्स्ट है अठारह सौ सत्तासी का कांग्रेस अधिवेशन, स्थान था मद्रास, अध्यक्ष थे बदरुद्दीन तैयब। कौन थे? बदरुद्दीन तैयब थे, जो कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष थे। नेक्स्ट है 1888 का कांग्रेस अधिवेशन, स्थान था इलाहाबाद, अध्यक्ष थे जॉर्ज यूले, जो प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष थे। देखिए क्वेश्चन ऐसे भी बन सकता है कि कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे, तो आपको पता होना चाहिए वो कौन थे, बदरुद्दीन तैयब थे। और प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष कौन थे, तो वो थे जॉर्ज यूले। नेक्स्ट 1896 का कांग्रेस अधिवेशन, स्थान था कलकत्ता, अध्यक्ष थे रहीमतुल्ला सयानी। और इसी अधिवेशन में राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम का पहली बार गायन किया गया था। कब किया गया था? तो ये किया गया था 1896 का कांग्रेस अधिवेशन में, जब पहली बार राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम का गायन किया गया था। नेक्स्ट है 1905 का कांग्रेस अधिवेशन, स्थान था वाराणसी, अध्यक्ष थे इसके गोपाल कृष्ण गोखले, स्वदेशी आंदोलन का समर्थन। नेक्स्ट था 1906 का कांग्रेस अधिवेशन, स्थान था कलकत्ता, इसके अध्यक्ष थे दादा भाई नौरोजी। इस अधिवेशन में पहली बार स्वराज शब्द का प्रयोग किया गया था। देखिए जो 1906 का कांग्रेस अधिवेशन था, इस अधिवेशन में पहली बार स्वराज शब्द का प्रयोग किया गया था। नेक्स्ट 1907 का कांग्रेस अधिवेशन, स्थान है सूरत, अध्यक्ष है रास बिहारी बोस। इस अधिवेशन में कांग्रेस का विभाजन हो गया था। नेक्स्ट 1911 का कांग्रेस अधिवेशन, स्थान कलकत्ता, अध्यक्ष थे विशन नारायण दर। और इस अधिवेशन में पहली बार जनगण मन का गायन किया गया था। 1911 का जो कांग्रेस अधिवेशन है उसमें क्या किया गया था? पहली बार जनगण मन का गान किया गया था। नेक्स्ट 1916 का कांग्रेस अधिवेशन, स्थान था लखनऊ, अध्यक्ष है अंबिक चरण मजूमदार। इस अधिवेशन में कांग्रेस लीग के बीच लखनऊ पैक्ट यानी पृथक निर्वाचन स्वीकार किया गया था, जिसमें नरम दल और गरम दल एक हुए थे।
नेक्स्ट 1917 का कांग्रेस अधिवेशन, स्थान था कलकत्ता, अध्यक्ष थी एनी बेसेंट, जो कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष बनी थी। देखिए कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? तो वो थी एनी बेसेंट। तीन महिलाएँ कांग्रेस की अध्यक्ष बनी। 1917 में एनी बेसेंट बनी थी। 1925 में सरोजनी नायडू प्रथम भारतीय महिला बनी और 1933 में नलिनी सेन गुप्ता। देखिए आपको तीन नाम याद रखने हैं। कांग्रेस की प्रथम महिला थी एनी बेसेंट 1917 में, दूसरी थी 1925 में सरोजनी नायडू जो प्रथम भारतीय महिला थी, और तीसरी थी 1933 में नलिनी सेन गुप्ता। नेक्स्ट है 1919 का कांग्रेस अधिवेशन, स्थान था अमृतसर, अध्यक्ष थे मोतीलाल नेहरू और ये दो बार अध्यक्ष बने 1919 में और 1928 में। नेक्स्ट 1920 का कांग्रेस अधिवेशन, स्थान था नागपुर, अध्यक्ष थे इसके वीर राघवाचारी। असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव पारित हुआ और कांग्रेस के द्वारा पहली बार भाषाई आधार पर प्रांतों की गठन की बात की गई थी। नेक्स्ट 1924 का कांग्रेस अधिवेशन, स्थान था बेलगांव कर्नाटक, अध्यक्ष थे महात्मा गांधी, मात्र एक बार कांग्रेस के ये अध्यक्ष बने थे। नेक्स्ट उन्नीस सौ उनतीस का कांग्रेस अधिवेशन, स्थान था लाहौर, अध्यक्ष थे जवाहरलाल नेहरू और इस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित हुआ था। और 26 जनवरी 1930 को स्वतंत्रता दिवस मनाने का निश्चय भी किया गया था। नेक्स्ट है 1931 का कांग्रेस अधिवेशन, स्थान है कराची, अध्यक्ष हैं वल्लभ भाई पटेल। इस अधिवेशन में मौलिक अधिकार संबंधी प्रस्ताव पारित किया गया। इस अधिवेशन में गांधी ने कहा था, गांधी मर सकते हैं परंतु गांधीवाद नहीं। नेक्स्ट है 1936 का कांग्रेस अधिवेशन, स्थान है लखनऊ, अध्यक्ष थे जवाहरलाल नेहरू। इसी अधिवेशन में नेहरू ने कहा, मैं समाजवादी हूँ। नेक्स्ट है उन्नीस सौ सैंतीस का कांग्रेस अधिवेशन, स्थान है फैजपुर, अध्यक्ष थे जवाहरलाल नेहरू। पहली बार कांग्रेस का अधिवेशन इसी गाँव में हुआ था। नेक्स्ट है 1938 का कांग्रेस अधिवेशन, स्थान है हरिपुरा गुजरात, अध्यक्ष रहे सुभाष चंद्र बोस। इसी अधिवेशन में राष्ट्रीय नियोजन समिति का गठन किया गया था। नेक्स्ट है उन्नीस सौ उनचालीस का कांग्रेस अधिवेशन, स्थान है त्रिपुरी, जबलपुर या मध्य प्रदेश, इसके अध्यक्ष थे सुभाष चंद्र बोस। इसी अधिवेशन में गांधी जी से विवाद होने के कारण सुभाष द्वारा त्याग पत्र दिया जाना तथा राजेंद्र प्रसाद को अध्यक्ष बनाया गया था।
नेक्स्ट 1940 का कांग्रेस अधिवेशन, स्थान था रामगढ़, अध्यक्ष अबुल कलाम आज़ाद। ये सबसे लंबे समय तक कांग्रेस के अध्यक्ष रहे, जो 1940 से 1945 तक रहे थे। नेक्स्ट है 1947 का कांग्रेस अधिवेशन, अध्यक्ष थे जे बी कृपलानी। तो ये हमारे जो भी कांग्रेस के अधिवेशन हुए थे, हमने इसको कर लिया है। अब हम देखेंगे कुछ प्रमुख व्यक्ति के घोड़े और उनके हाथियों के नाम जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो इसमें फर्स्ट दिया गया है पृथ्वीराज चौहान के घोड़े का नाम क्या था? तो वो था नाट्य रंभा। हेमू के हाथी का नाम क्या था? तो वो था हवाई। तेजाजी की घोड़ी का नाम था लीलन। रानी लक्ष्मीबाई के घोड़े का नाम था पवन और बादल। महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम चेतक। महाराणा प्रताप की हाथी का नाम था राम प्रसाद, जिसे अकबर ने उसका नाम पीर प्रसाद भी रखा था। शिवाजी के घोड़े का नाम है कृष्णा। मानसिंह के हाथी का नाम मर्दाना। पृथ्वीराज चौहान के घोड़े का नाम नाट्यरंभा और महाराजा रणजीत सिंह के घोड़े का नाम लेला। सिकंदर के घोड़े का नाम बहु केफला। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.